स्वागत है आपका लोती का ब्लॉक्स फिक्सीजी की बोलती कहानियों में मैं लोती का आज आपको सुनाती हूँ एक मज़िदार कहानी धोबी का गधा आई ये कहानी शुरू करते हैं एक काउ में एक धोबी अपने गधे के साथ रहता था वह रोज सुबह अपने गधे के साथ लोगों के घरों से गंदे कपड़े लाता और उन्हें धो कर वापस दे आता यही उसका दिन भर का काम था और इसी से उसकी रोजी रोटी चलती थी गधा कई सालों से धोबी के साथ काम कर रहा था और समय के साथ साथ अब वह बूढ़ा हो गया था बढ़ती उम्र ने उसे कमजोर बना दिया था जिस वजह से वह ज्यादा कपड़ों का वजन नहीं उठा पाता था एक दो पहर धोबी अपने गधे के साथ कपड़े धुने धोबी घर जा रहा था दूप तेज थी और गर्मी की वजह से दोनों की हालत खराब हो रही थी गर्मी के साथ साथ कपड़ों के अधिक वजन के कारण गधे को चलने में परेशानी हो रही थी वो दोनों घाट की तरफ जा ही रहे थे कि अच्छानक गधे का पैर लड़ खड़ाया और वहाँ एक गहरे गड़े में गिर गया अपने गधे को गड़े में गिरा देख धोबी खबरा गया और उसे बाहर निकालने के लिए जदन करने लगा बूढ़ा और कमजोर होने के बावजूद गदे ने गड़े से बाहर निकलने में अपनी सारी ताखत लगा दी लेकिन गधा और धोबी दोनों नाकाम्याब रहे धोबी को इतनी महनत करते देख कुछ गाउवाले उसकी मदद के लिए पहुँच गए लेकिन कोई भी उसे गड़े से बाहर नहीं निकाल पाया तब गाउवालों ने धोबी से कहा कि गधा अब बुड़ा हो गया है इसलिए समझतारी इसी में है कि गड़े में मिट्टी डाल कर उसे यहीं दफना दिया जाए थोड़ा मना करने के बाद धोबी भी इस बात के लिए राजी हो गया गाउवालों ने फाउड़े की मदद से गड़े में मिट्टी डालना शुरू कर दिया जैसे ही गधी को समझाया कि उसके साथ क्या हो रहा है तो वह बहुत दुखी हुआ और उसकी आँखों से आंसू निकलने लगे गधा कुछ देर चिलाया तेकिन कुछ देर बाद वह चुप हो गया अचानक धोबी ने देखा कि गधा एक विचतर हरकत कर रहा है जैसे ही गाओं वाले उस पर मिट्टी डालते वह अपने शरीर की मिट्टी को नीचे गड़े में डाल देता और उस मिट्टी के उपर चड़ जाता ऐसा लगातार करते रहने से गड़े में मिट्टी भरती रही और गधा उस पर चड़ते हुए उपर आ गया अपने गधे की इस चतुराई को देखकर धोबी की आँखों में खुशी के आंसु आ गए और उसने गधे को गले से लगा लिया तो दोस्तों धोबी का ये गधा हमें ये सीख देखर गया कि मुश्किल से मुश्किल परिस्तिती में भी आप अपनी बुद्धी का प्रयोग कर कठिनाईयों को पार्प कर सकते हैं तो ऐसे और कहानियों के लिए जुड़े रहें मेरे साथ चैनल को सब्सक्राइब करते हुए कहानी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना न भूलें थैंक्स फॉर वाचिंग